Problem discuss करेंगे जी जो रिलेटेड है geometrical interpretation and the discriminant से। क्वेश्चन ये जी कि sketch the graph of f of x is equal to x square minus 6x plus 8 जो कि क्वाड्रेटिक फंक्शन है by using the intercept method. ये बात हम जानते हैं कि हमारे पास दो मेथड हैं जी, एक है इंटरसेप्ट मेथड और एक है टर्निंग पॉइंट मेथड। तो फर्स्ट मेथड से हम इस जो क्वाड्रेटिक फंक्शन है इसका ग्राफ बनाने जा रहे हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए होगा, हमें x intercept find करना। मतलब हम जब ये ग्राफ ड्रॉ करेंगे, ठीक है, तो ये ग्राफ x axis को दो पॉइंट्स के ऊपर इंटरसेक्ट करेगा। क्योंकि इसमें x square लिखा हुआ है इसलिए x की दो वैल्यूज आएंगी, y की सिंगल वैल्यू के लिए, ठीक है। तो इस वजह से हम ये कहेंगे कि ये दो पॉइंट्स पर x axis को इंटरसेक्ट करेगा, तो फॉर x intercepts, ठीक है जी। और ये बात हम जानते हैं कि जो ये ग्राफ बनेगा क्वाड्रेटिक फंक्शन का, ये पैराबोलिक शेप का होता है, ठीक है, यानी कनकेव शेप का होता है। तो और फिर दूसरी बात ये कि इसमें अगर कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर अगर पॉजिटिव हो तो ये फिर ऊपर की तरफ, मतलब जो पॉजिटिव वाई एक्सिस है उसकी तरफ इसकी जो है फेस होता है, ठीक है, ओपन इस मतलब ऊपर की तरफ होगा। तो फॉर एक्स इंटरसेप्ट, इसके लिए आप जानते हैं कि हम क्या करते हैं, हम एक्स को सॉरी वाई को, हम वाई को क्या कर देते हैं जी, जीरो के इक्वल पुट करते हैं, चूंकि एक्स एक्सिस के ऊपर वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है, ठीक है। और ये बात हम जानते हैं कि एफ ऑफ एक्स जो है वो वाई के इक्वल है, ठीक है। अगर एक एफ फंक्शन है उसकी एक्स डोमेन है तो वाई उसकी रेंज होती है। इसका मतलब कि हम एफ ऑफ एक्स को जीरो के इक्वल लिख रहे हैं। तो यहाँ से फिर हम यूं कह सकते हैं कि ये हमारे पास जो क्वाड्रेटिक फंक्शन है x square minus 6x plus 8, ये इक्वल टू 0 के आ गया है। और आप जानते हैं कि y equal to 0 ये इक्वेशन ऑफ x axis है, मीन्स के हम यूं कह रहे हैं कि ये दो ग्राफ आपस में इंटरसेक्ट करेंगे x axis के ऊपर, चूंकि ये x axis है और ये ग्राफ है तो जाहिर बात है इंटरसेक्ट करेंगे तो x axis के ऊपर ही इंटरसेक्ट करेंगे और दो पॉइंट्स हमें मिलेंगे जो कि हम क्वाड्रेटिक फार्मूला से निकाल सकते हैं। और मैं इसे फैक्टराइजेशन के मेथड से जो है वो सॉल्व करूंगा, चूंकि इंटरसेप्ट मेथड में फैक्टराइजेशन मेरी ज़्यादा हेल्प कर सकती है, ठीक है जी। तो यहाँ पर जिसे हम जो है वो ट्रायल मेथड भी कहते हैं, हिट एंड ट्रायल मेथड। तो we start, हम यूँ लिखेंगे we start by factorizing method, ठीक है जी। और अब इसमें आप जानते हैं मिड टर्म ब्रेक करेंगे हम, और ये भी कि इसमें जैसे ये फंक्शन लिखा ही हुआ है या इक्वेशन, अब चूंकि एक इक्वेशन बन गई है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, तो इसमें मिड टर्म को हम ब्रेक करते हैं।
इसमें हमें इन दोनों का जो सम है वापस 6 चाहिए, नेगेटिव का 6, और इसका प्रोडक्ट पॉजिटिव का 8x square चाहिए, जो कि फर्स्ट और लास्ट टर्म का प्रोडक्ट। तो ये इसलिए मैंने इसको -4x और -2x लिखा है। पहली दो टर्म्स को अगर आप फैक्टराइज करें तो इसमें से x common ले लें, x minus 4 और x, ये इसके दो फैक्टर बनेंगे। लास्ट टू टर्म में से अगर हम -2 कॉमन ले लें तो -2 इंटू x minus 4, ये इसके दो फैक्टर बन गए हैं। अब मजीद ये दो टर्म्स हैं, इन दोनों में से आप x minus 4 x minus 4 मतलब देखें तो कॉमन है, ये कॉमन ले सकते हैं आप, और यहाँ पर फर्स्ट टर्म में x रह जाएगा और लास्ट टर्म में -2 रह जाएगा। तो ये इसके फैक्टर्स बन गए हैं, ठीक है। और फॉर x intercept हमने जैसे बात की कि हम ऑलरेडी पहले से ही इसको f of x को 0 के इक्वल पुट कर चुके हैं, तो x minus 4 equal to 0 आएगा इधर। चूंकि दो रियल नंबर्स का प्रोडक्ट 0 के इक्वल है तो इसमें हम यही बात करते हैं कि इधर first real number equal to 0 होगा और second real number equal to 0 होगा। तो अगर x minus 4 equal to 0 है तो यहाँ से x की वैल्यू 4 आ जाएगी, और सॉरी यहाँ पर और लिखना था मैंने, और इसमें x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 2 आ जाएगी, ठीक है। दोनों को हम राइट साइड पे मूव कर रहे हैं, तो ये हमारे पास x intercept आ गया है। तो इसका मतलब दो पॉइंट्स आ गए हैं, ठीक है। देयरफॉर पैराबोला हम यूं लिखेंगे जो, या ये जो ग्राफ है गिवन फंक्शन है यूं लिख लेते हैं, f of x जो है meets x axis at points। कौन से दो पॉइंट्स आए हैं जी? एक पॉइंट आया है जिसमें एब्सिसा जो है 4 है, ऑर्डिनेट 0, चूंकि y coordinate 0 होगा, और इसी तरह से 2 और 0, ये दो पॉइंट्स हमारे पास आ गए हैं। ये तो हो गया x intercept. अभी हमने देखना क्या है, हमारा ये जो हमारी जो गिवन जो फंक्शन है, सॉरी फंक्शन है, क्या ये y axis को भी टच करता है या नहीं, यानी y intercept है या नहीं। तो फॉर y intercept हम क्या करेंगे जी, हम जो है वो x को 0 पुट करेंगे। तो फॉर y intercept एक होगा, चूंकि इसमें जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि ये पैराबोला x axis को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है जी। तो गिवन फंक्शन जो f of x है किसके इक्वल है, x square minus 6x और प्लस 8, ठीक है। इसमें आप जब x की जगह 0 लिखेंगे तो आपके पास 0 का स्क्वायर 0, 0 मल्टीप्लाई बाय 6 is 0 और प्लस 8, तो आपके पास f of 0 जो है वो 8 आ जाएगा, ठीक है। तो इधर हम एक स्टेटमेंट लिखेंगे, देयरफॉर जो फंक्शन f of x है, ठीक है, ये जब हम इसका ग्राफ बनाएंगे तो ये मीट्स वाई एक्सिस, ये वाई एक्सिस को मीट करेगा, इंटरसेक्ट करेगा एट पॉइंट, कौन से पॉइंट पे भी जी, जिस पे कि एब्सिसा तो 0 है और ऑर्डिनेट 8 है। ये भी आ गया हमारे पास पॉइंट। अब हमने एक और बात इसमें जो लिखनी है वो ये कि जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री है, मतलब कि एक लाइन होती है, पैराबोला जितना लेफ्ट पे होगा इससे उतना ही राइट पर होगा, ठीक है। तो ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री कहलाती है, ठीक है। अब एक्सिस ऑफ सिमेट्री हमेशा जो हमने रूट्स निकाले हैं, ठीक है, या वो पॉइंट्स निकाले जहां पर ये पैराबोला एक्स एक्सिस को मीट कर रहा है, इसके मिड पॉइंट से गुजरती है, ठीक है। तो हम यूं कहेंगे कि the axis of symmetry, एक स्टेटमेंट से लिख लेंगे, the axis of symmetry is the mid point of the x intercepts, ठीक है जी, x intercepts, और वो आप ऑलरेडी जानते हैं। तो इसका मतलब कि वो हमारे पास क्या आ जाएगा, x coordinate जो आ जाएगा वो इक्वल टू आएगा, x intercept क्या थे जी, एक 2 था और एक 4 था, ठीक है। तो इनका मिड पॉइंट कैसे आएगा इन दोनों के, मतलब जो x coordinate, चूंकि x coordinate की मैं बात करूँ, दोनों x coordinate add होंगे और 2 पे डिवाइड हो जाएंगे, 6 का हाफ 3, तो आपके पास ये आ जाएगा। और इसका हम इसका भी फाइंड कर सकते हैं, हम फार्मूला भी यूज कर सकते हैं कि x is equal to negative b divided by 2a। अब देखिए गिवन इक्वेशन में जो हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, फंक्शन गिवन है, इसमें a कितना है 1 और b कितना है -6 है, ठीक है। तो ये वैल्यू हम इसमें भी पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देखें तो b कितना है -6 है और a कितना है 1 है, ठीक है। तो ये 6 डिवाइडेड बाय 2, ये भी 3 के ही इक्वल आता है। तो आप इस तरह से भी फाइंड कर सकते हैं। तो इसका मतलब कि जो हमारा पैराबोला है, जो फंक्शन है f of x, ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री को भी मीट करता है, मीट्स एक्सिस ऑफ सिमेट्री, ठीक है। और जिस पॉइंट पे मीट करता है उस पॉइंट को हम कहते हैं, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं जी, उसे हम कहते हैं वर्टेक्स, ठीक है। तो वो जो वर्टेक्स होगा या टर्निंग पॉइंट होगा एट पॉइंट V, जिसे हम टर्निंग पॉइंट भी कहते हैं, ठीक है, टर्निंग पॉइंट, वो क्या आ जाएगा। उसके लिए जाहिर बात है कि जो ये x coordinate है, ये गिवन जो इक्वेशन है फंक्शन एफ ऑफ x, जो किसके इक्वल है जी, अगर मैं इसको लिखूं तो ये इक्वल है x square minus 6x plus 8, ठीक है। तो इसमें हम पुट कर लेंगे x की वैल्यू 3, मतलब कि जो इक्वेशन ऑफ सिमेट्री है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री है, तो f of 3 किसके इक्वल आ जाएगा, 3 का स्क्वायर minus 6 multiply by 3 plus 8। तो 3 का स्क्वायर होता है 9, 6 3 टाइम 18 और प्लस 8। तो देखिए 9 और 8 ऐड करें कितना बनता है 17, और 17 में से आप 18 माइनस कर रहे हैं तो आपके पास -1 आ जाएगा। F of 3 क्या आ जाएगा जी, -1। तो देयरफॉर वर्टेक्स जो होगा वो क्या आ जाएगा, vertex is x3 and y -1। अब इस लेक्चर को मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें मैं फिर ये ग्राफ जो स्केच करना है वो मैं वहाँ पर आपको ड्रॉ करके बता दूंगा। यहाँ पर मैं जो इंपॉर्टेंट कोऑर्डिनेट्स या पॉइंट्स मैंने फाइंड करने थे ग्राफ बनाने के लिए वो मैंने सारे फाइंड कर लिए हैं।